आज जौलार नहरू विस्विद्याले में उपस्तित बौधिक समुडर और जहां अपनी बात रखने के लिए मुझे अमंत्रिक्या, भारतिय भासक केंद्र, गंगा साहर मीनाजी, भासा को लेकर के समाज और समुदाय में खास कर खुलान में एक नई प्रवर्ति आज की युवां में आई है, ज्वलाल नेरू ने एक बार कहा था, the language problem is almost always exceedingly important from the psychological point of view. It is absolutely clear to me that government must encourage the tribal languages. It is not enough simply to allow them to prevail. they must be given all possible support and the conditions in which they can flourish must be safeguarded. We must go out of our ways to achieve this. If the tribal people have a script, we must of course use it. It has been stated that one of the main reasons why schools do not fulfill the real functions in tribal society is inadequate attention to the local languages. In schools, the children have all the knowledge of their knowledge and knowledge, especially in the Klan. They don't want to study. They want to study. अब जिस बासा में उलूक की पढ़ाय हो रही है वहां उनको अपनापन नहीं मिल रहा है एक प्रयास हुआ है हम लोग उनकी ओर से यौण की ओर से पिछले दो साल से जैसा सभी वक्ताओं ने एक कहा है अपने समय का सदुप्यों करते हुए सहितिका इतिहास के बारे में सहितिका बहुष के बारे में संभाना के बारे में हम उन लोगों को कैसे जोड़ेंगे जो मेरे गाओं घर में आंगल में खिलते हैं वो बचे वो माता जो मेरे घर के रसोई में सुबह से साम तक धुमे में अपने आपको जोकी है तब एक रोटी बना कर मुझे गे उनको कैसे जोड़ेंगे, इस सहीतिका समझ उसमें कहां से लाएंगे, जिस सहीतिका बारे में आज हमनों बात करें, उसकी संभानों के बारे में आज बात करें, वो दादा जी, बुजुर्द, जो कभी स्कूल को लिज गया ही नहीं, उनको इस सहीतिका साथ में कैसे जोड़ें, क्या उनके पास ये समझ नहीं है, मुझे लगता है, उनको way of expression, एक माध्यम की जरुरत है, वो लोग जो कहना चाहते हैं, जो समवाद इस्ताफित करना चाहते हैं, उनको उस माध्यम की जरुरत है, पिछले दो साल में हम लोगों न गुरुजी जिनों ने वरण-चिते लिपी का स्क्रिप्ट का अविस्कार किया, और उसके ब्यावहर को उन्होंने एक कैंद्रिश ताकित किया, पस्यम सिंबूब में जीट पाने में, और जहां से ऌन्होंने उसका परसिक्षिन का कारे स्रुपूए, तक कि भास भासा तो स उसको बहुत दिनों से मैसुस की जा रहेती है, तो उस पर जो है किछले दो साल में हम लोगों ने देखा कि सरकार जो है अपने तरिके से उसको बढ़ावा देने के लिए अपनी योजनाएं, जो कारेकरम ताई किये, उस से अलाग, ये कारेकरम ऐसा हो, जो गाओं घर में जो बच्चा खेलता है, घरांगन में खेलता है, उसका हो, वो जो मा, वो जो दादी घरांगन से, उनके लिए सारा ताकत इकटा करती है, उसको रोटी बना करती देती है, उसके लिए हो, और वो जो दादाजी है, दादाजी जो कहना चाहते हैं, उनकी भी बात उसमें सामे में वरंचिति में जो मौखिक सहीत के है उसको हम लोगों ने लिखा उसको हम लोगों ने सलेवस का रोब दिया और पिछले दो साल से तुर्टुम नाम से एक सबसर्ता कारेकरवानों शुरूब के हैं अब तक उसका रुजहन हम लोग देखे हैं मा भी बैठती है बेटी भी पढ़ने के लिए वो इसलिए कि बहुत दिनों बात इस तरह का योजना समाज और समुड़ाय आपने गुल्बूते कर रहा है वो किसी भी बहग बगर किसी सरकारी सहयोग के है चुप चाप वो लोग अपना काम कर रहे हैं मेरे साथ करीब 250 विद्यार्थी जुड़े हैं अ बगर किसी सुविधा बगर किसी सहयोग का लालश लिए निश्वात भाना से वो अपने अपने च्छेतर में लागे हैं आज मैं यहां बैठा हूँ आप लोगों से समाधिस्थापित कर रहा हैं लेकिन वो लोग अपने काम के साथ कहीं न कहीं इस वक एक क्लास्रूम में ब एक प्रयास था कि जो हम लोग कहते हैं उनको एक मंच की जरूरत है वो मैंने कुलान से कम को शुरूआत किया अपने करीब के दो हजार का पुंजी में और निरंतर्ता तो नहीं चल पाई अपिंकी हम लोग देखें हैं कि जो लोग पत्रकारिता में आते हैं यह पत्र सुरू होता है चलता है बनते उस तरह की इस्तिती में हम लोग भी लगातार दो साल चला फिर छुटा फिर मतलोग सब काम जो है हम लोग करना पड़ा है तो साईति का छितर में यह वरंचिती का जो तुर्तुंगा करिकरम सुरू हुआ तो हम लोग ने देखा कि बहुत सारे जो बोलना चाते थे इस वरंचिती वो सिखने के बाद में अब उनका जो way of expression है, अभी हुनको आ रहा हूँ, पीता जी को मैं अभी जान रहा हूँ, कि उनके पास क्या सोच है, वो मेरी एक चाची है, वो गीत गाती है, आप मुझे पता चला है, कि उसको ये नहीं मिला था, अब वो लिख रही है, उसकी उम्र है पैंसे कोर्स, वैसे लोगों को हम साहित्य का छेतर में अब लेके आना चाते हैं, या उनकी भावनाओं को अब मंच देना चाते हैं, तो देखते हैं क्या, कि कुछ-कुछ लेखक आ रहे हैं, इसमें एक उनका रचना है, हमारे सामने में एक दाआ गमारिया कानी, पानी, आज हमारे है, और इसका उपियोग भी हम लोग देख रहे हैं, इसका जरूर्द भी महसूस कर रहा है, जिमेदारी इसको बनाए रखने के लिए, बचाए रखने के लिए उनकी है, चोक्के, यानि मेंडग, मरा, मोर, सी यू तनी, क्रिशक, हल जोतने वाला, गमा, रिमिल, बादल, इस सबका आपस में एक रिलेशन है, एक लेखक ने इसको कहानी के रुप में पिरोया, मेडग को, कहीं मैं अपना मेडग का जो टार्टर है भोल ना जाओ, बहुतार, सहसे बहू बोल करे वो भरी गर्म में करता है, कहीं ये आने वाली पीरी, भूल ना जाय टार्टर करना, हम कर द before कर रहे हैं, कि कहने में पासी ना हो. तर बढल तर तर वोगिया, उसकी काने में यह और वो टाट्रा रहा है भरी धुबर है, उसका पिछे-पिछे में मोर जो है, आया, हम का भेखर्खरतीnoc करहा है, तो काँ भारिस आया है, बारिस तो होगे नहीं, यह मैं अरे भाई, कहीं मैं भी नाचना न भूल जां मोर बून नाचना शुरू कर दो इधर टटर का काम हो रहा है इधर मोर नाचना रहा है उन दोनों को देख करके जो हल जोतने वाला है आया है देखा आच्छा है मैं हमी बेवकूफ है इतना धूप में जो है आप लोग मेरे आप लिखा रहे हो और यह जो नाचना दिखा रहे हो तो बोले कि दोनों मिलकर के नहीं भई ऐसा कोई बात नहीं है हमनों के ड्यूटी हमनों के जेनरेशन का जो यह जो सभा उसको बचा कर रहना चाथ है उसलिए कि हाल चलाना भूल जाओं मैं भी हाल चलाना वह जो हाल चलाना सुरू किया है हाल चलाना सुरू किया तो उसको देख करके बादर बोलता है क्या तुम लोग यह सब कह रहा है बेवकूफी कह रहा है इसे क्या होगा तो उसको भी वही बात वालोग बले कि अगर हम लोग तो उसको भी लग हाँ बादल भी कहीं बरसना ना भूल जाए मैं नी बरसना पूल जाए तो यह जो परिगणना बता रहे हैं कि सब्सक्राइब कर प्रकृति के चक्र है वह चबता रहे हैं और एक कहारी है पक्सियों को पकड़ करके पिंजने में रखने का बात बता रहे हैं उसी में ही एक कहारी है रामी यदおお जौ आया दो जातुव मेना को पकड़ लाता है अपने पास में बहुत चोटे में ढूसला से उठा लाता है उसको चिडियों से प्यार ले के आता है तो बहुत चोटा से ही सत्यू का लोई कर गगे उसको खिलाता है और खिला खिला गर बढ़ा किया और उसका जो बोली है उसका बोली में उसका बोली में उसका बोली में दोनों के बीच में इतना आदान प्रदम दोनों के बीच में इतना प्यार है कि यह जो दोनों का जो तालमेल है बहुत जबाता है वो इस दुसरे के बिना नहीं रह सकते ह जो आया और यह मैना बोला कि आज बहुत तकलीफ का वाद है, हम एक सुन्दर सी मेरी प्रय को हम देगे लिए और उसको जाके हम बहुना सोलगी है मनुस्री के बासाम, जो वो चीखा था, उसी में जाके उसको अपना जो एक्सप्रेशन है, उसको मैं रखा, कि मैं तुमको पासनु करता हूं, कै तो मेरे साथ चलेगी, मुझे बहुत सुंदर लग रहे, चलेगी, तो वो बोले, यही वाला तकलिप, इस जातुवे को बोला, कि भाई, इस तरह हम बोले हैं, उस समझी नहीं, बस मैंना जो है, टें, टें, करती रही, मैं भी नहीं समझा, पता हैं, क्या बोले हैं, वो भी मैं नहीं समझा, तो यह जातुवा जो है, जातुवा को ऐसा हुआ, उसकी बासा बोली है, उसकी जाती है, पर जाती है, उसको म अपनी भासा सीख और जिसको तू पसंद करता है उसके साथ घर बासा और जब घर परियो और बन जा तो मेरे को पाता देना भाईया कि मेरे से एक गल्ती हुआ था हम इसको जो है इस तरह के ये कानिया आया है उसके बाद एक हमारे बीच में मेरे साथी है घंस्याम बोद्रा यहां अपने प्रयास से देन का यह नया प्रावर प्यार हो रहे और अंकर लगता है इसको उनने फेस्बॉक पे पुस्ट कर रहे है उनके बास एक कहानी तो बहुत पहले बाद जो उनको प्लाण से काम सूरू करते है कंपोजिंग का काम यही कहता है तो यह उन्होंने एक कहानी लिखी थी जेना में मुटे तो सापा इंते हैं जो चेहरे का खुब्सूर्ती है क्या यह पुस्टकें बढ़ाती है बढ़ाती है उसमें एक कहानी है एक गां का न चपीत का कहानी है जो एक मिल का बंध होने के बाद साबुन बेषतेकर था साथ में कुछ किताबे लिए, तो उस्तानी में वो जो चल पात रहे, वो घर-घर जाकर भी बहर लगाता है, और बंद साबन लेलो, साबन लेलो, तो साबन करते हैं, एक से एक इस्तिमाल करने वाले लोग हैं, मैं तो बजपन से ही लाइपबोज साबन से नहाता हूं, मैं तो साबन लाइपबोज नहीं लूँगा, मुझे लाइपबोज देना, दूसरी लेगा जाता है, दो देवरानी और भावुजे हैं, दोनों बात कर रहे हैं, अपना फुर्सूर्ति का पातान करता है, बजबन के बेचने जाता है, और बोलता है कि साबन लेलो, साबन ल मुझे लाइपबोज देना, मुझे बहुत अच्छा लगता है, और वो बोलती है, अरे दब थोड़ी काम करता है, अभी तो फॉल्स आ गया है, फॉल्स यूज़ कर, तो साबन, अब लोग जो जो चाहिए आप बोल दीजे, साथ मैं किताबें भी लाया हूं, तो किताबें से चेहरे का खुब सूर्ति यरिका रहता है, यहां किताबें यहीं जो बात है, इस तरह की जो कानिया है, हैं, हमारे हो समाज समोदा के पीछ में, उन्हें बहुत सारे प्रतिभाप आ रहे हैं, शैयत्यक के बारवें, अपनी रचना लेकर के आ रहे हैं, और हमको लगता है क उस तरह की यूआप, ततिभा और लेखाकों को मंच मिलना चीए, जिसके वज़े से हम लोग ने पुलांग सकाम शुरूर किया, उसके बाद इस तरह की रचनाव को हम लोग लेके आ रहे हैं, और आज जिस पेपर को मैं यहां जमर करने के लिए था, उस पर तो मैंने कोई तर सब्सक्राइब हैं, प्रेटिक इंजिनेर हैं, उन्हीं दो अपने साथ हैं, बहुत बहुत धिन्नवाद, कासरा है, अभी हमारे पास दो वक्ता और हैं, जो अपनी बात कहने के लिए आए हैं, एक तुसांती निकेतन में, विश्वभारती विश्वध्याले में, शंताली भासा विभाद के होड़ी हैं, बहुत युवा हैं, डाक्टर धनेश्वरमान जी, वो हमारे बीच में हैं, और दूसरे गुमला टाना भगत कॉलेज से कुडुक के और नाकपूरी के विद्वान हैं, हमारे साथ प्रोफेशर महेश अगुस्टिन महेश कुजूर, लेकिन अब ब्यस्थापकों का बहुत दवाव है, बहर मौसम खराब हो रहा है और खुले में खाने की ब्यस्था है, तो ये बहुत चमा के साथ कि हम कल के सत्र में इन दो विद्वानों को सुनेंगे, और अभी हम लोग सब लोग भोजन पे चलें, इस एक बात के साथ में बात को दो मिनट आप से चाहूंगा, कि एक गीत है हमारे जारकन में बहुत गूंचता है नाकुरी भासा में, मौरे अठरा साल होएगे लकरे, है दादा मौर बिहा करा दे, है आयो मौर बिहा करा दे, ये गीत आपको एक यौन प्रेम की आकांचा का गीत है, लेकिन इसमें बहुत बड़ी बात है जिसकी तरफ से, जिसकी तरफ हमारे सहित्ते विज्यानियों का, समाज विज्यानियों का ध्यान और हम लोग भी चूप जाते हैं, उसको समझने की जरूरत है, जिसकी कहानी अंत किया, उन्होंने कासराय जीने की क्या किताबों को पढ़ने से चेहरे पर अरे जो बोल लिया हो भी शुन रिकॉर्ड का रहा हूँ कर सकता है जंपक जो है। बचित पकलानी दो अधर शो साफ्से ना घंजे लोगा जो पुलता शाल जो शोब साटानी इस वाज शोब झार इसका अध्या से इसकी पाचाओ मुच्छ जो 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 शूब जो दो, जो जो शोब एंदे जो आटी मोने को अधिता अँभ बाइ, भी जयलों है, जए आप लोगानों है. कर दो भंक के लगा पर दाया का शौर्ण एा, क्थालें नहीं लाइक, ओ hacking लाइक, हुआते लाइक, इन वाइक, लाइक, इम हुआते का एगाए, क्यों वाइक, अजहीं हूआते है, प्रहु जड़ियों inspect का रफांजी, जड़ियों description का लाइक, लाइक, खाईक, एक भने घर हुआते हैं जहीं व तोड़ा और काना ने आते क्षिता शादन feh तोड़ा favorit कर्यों के भागा दो गले ते कि अजा है एक को ढूदें के एक बागा सुदिए सादियों कि रेक भागा है शार्यों कि रागा रह है जुडियों जुचियों उड़का रज़, नूब दो ढूदिम्हें जुचियों आगा सेख़का सबस्टाइब कीछ एनानी दूनानी प्रेगा मुटनी आगा। अगला सत्र भारती भासाओं में आदिवासी साहित स्रजन और बिमर्ष की दिशाएं इस विशे पर किंद्रित है इसमें मुख्य ध्यान होगा हिंदी भासा में जो आदिवासी साहित लिखा जा रहा है उसके बारे में बात करने के लिए इस सत्र के संचालक या सहियोजक है विनोज कुमार जी आप सब लोग उनके नाम से इस सत्र में जो लोग भाग लेंगे उनमें सबसे पहले मैं रणेंदर जी को बुलाओंगा संजीव जी निर्मला पुतुल जी रमनिका गुपता जी और सरवन कुमार मीना जी आएं सभी मंच पर अपना इस्थान करें इसके अलाबा जो बात्चीश शुरू होगी उसको आ और डाक्टर संजे कुमार सुमन है एक सुचना ये है कि इस सत्र के बाद पांच बजे जो हमने तै किया था जो नाटक के बारे मारा भाषा कर रही है दावा एक नाटि मंचन है जो पांच से शाय थोड़ा आगे सरकेगा लेकिन आप लोग उसके लिए रोके रहें और इस स सवाल डेस्क पर पहुंचा सकते हैं हमारे तमाम बक्ताओं से हमारा निवेदन होगा जैसा पिछले सत्र मौन ने देखा कि हालांकि हम नहीं चाहते कि यह कोई हैदी प्रैक्टिस नहीं है कि कि किसी को बोलने से रोका जाए लेकिन फिर भी अपनी बात को संक्षेप में के बात थोड़ा संक्षित कर सकते हैं और इस मंच के पूरी जैमेदारी में सहुपता हूं विनोत कुमार जी को और आप सब लोगों को धन्यवाद संबेलन के दूसरे सत्र में हम सभी का स्वारत करते हैं जैनियों से हम यह मैं आत्मियता का अनुवर करता हूं मेरे मित्र जो इत्लपाक से यहां नहीं है विर्वाय तलवार यहां नहीं है वो इसी ज़वाद कर समालते हैं हमारी एक और दूसरा सा पाथी मित्र रमन सिना यहीं डॉक्टर रमन सिना नहीं है मेरे और एक कुड़ानी दिनों के मित्र तो नहीं कहेंगे देवेन चौबे यहां है इत्फार से मंच पर भी जो लोग हैं वो सब हमारे आत्मी हैं और करीब हैं और सब हम लोग एक एक 26 एस में रहकर काम करते रहें अभी अलग अलग जगों पर हैं वो चाहर रमनिका दुपता हूं जो जिनका कारिशत मूलता कुलांचल और वही इलाका था अब वो दिल्ली में हमारी प्रवक्ता है आजिवास समाज की और उनके पर्ष्ट की बातें करते हैं संजीव जी वो पन्यासकार कहानीकार उनका छत्रवे श्वेलांचल रहा है धनवाद में थे अभी वो दिल्ली में हैं रनेंडर जी का दिन रात का साथ है होगे रांची के हैं वही हैं और मैं खुद बोकारो रांची इसके अराब एक साथी और हैं उनसे मीना जी और निर्मला पुतुल जी है और निर्मला पुतुल जी सही बहुत पुड़ाना हमारा परिशा है इसके अलावा सरवन कुमार मीना जी है इस सत्र में हम जो पैनल में है या और लोग जो बाचिक में हिस्सा लेंगे उसमें वो लोग हैं सामिल जो गैर आधिवासी होते हुए भी आधिवासी समाज को केंद्र में रखकर लिखते पढ़ते रहे हैं और ये अतिस्योक्ती नहीं होगी कि हिंदी साहित में आधिवासी समाज को पिस्थित करने का काम है ये से ख्रेंचन के के बारे में कहा जा सकता है कि वो आधिवासी समाज को प्रतिश्थित किया उनको रखकर उनको केंद्र बनाकर लिखा हम तो यहाँ प्रति भागी के रूप में भाग ले निकले आये क्या उचके लिए रावती भी तयार करके लाये के और उसको हम लेकिश छोड़ के आगे अपने कमडे में कुछ बातें लेकिन कहना चाहते हैं दो तीन चीज किसुबह से वो सदिस्कसन हो रहा है सभ्धता को हम आद्ल मानते हैं हम उसकोगर आदिवासी समाज सभ्धता और संस्कृति के समासां पर चलने वाला संस्कृती मांते हैं एक समाज मानते हैं